Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? गाइस, हम सब जानते हैं कि Good Vibes एक बहुत ही अच्छा और बहुत ही अफोर्डेबल स्किन केयर ब्रांड है। मुझे तो Good Vibes के प्रोडक्ट्स बहुत पसंद आते हैं। अभी भी मैं चेक करूँ ना तो मेरे कलेक्शन में बहुत सारे टोनर्स मिल जाएंगे, सीरम मिल जाएंगे आपको, नाइट क्रीम्स, डे क्रीम्स मुझे बहुत पसंद आती है। इनफैक्ट इनके जो फेस मास्क होते हैं ना वो भी बहुत अच्छे होते हैं, बहुत अच्छा इफेक्ट होता है। तो ओवरऑल कहने का मतलब यही है कि बहुत अच्छा स्किन केयर ब्रांड है और आप लोगों का भी होगा ही। मज़े की बात तो ये है कि Good Vibes अब स्किन केयर से थोड़ा सा हट के मेकअप की दुनिया में अपना कदम रख रहा है और कुछ कुछ मेकअप प्रोडक्ट्स लॉन्च करने शुरू कर दिए हैं। सबसे पहले Good Vibes ने लिप बाम, फिर लिपस्टिक लॉन्च करी और अब Good Vibes ने लॉन्च करी है अपनी न्यू BB Cream, जो कि है ये Good Vibes की Hydra Glow BB cream with orange extract and SPF 25। मतलब इसमें विटामिन सी के भी बेनिफिट्स हैं और ये आपको सन से भी प्रोटेक्ट करेगी क्योंकि इसमें SPF 25 है। बात करेंगे अभी आगे कि ये क्रीम कैसी है, कैसी स्किन पे अच्छा काम करेगी, कितने शेड्स में अवेलेबल है। राइट now ना मैंने यही वाली क्रीम से ये मेकअप लुक किया है। एक्चुअली गाइज आज सुबह ही मुझे ये क्रीम रिसीव हुई और मुझे आज मार्केट भी जाना था क्योंकि कल होली है, बहुत सारे काम है, तो मुझे मार्केट भी जाना था। तो मैंने कहा इस क्रीम को ही लगा के जाती हूँ तो थोड़ा सा इसका वेयर टेस्ट भी हो जाएगा और ये कहीं पैची बिगड़ तो नहीं रही, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो मैं जब मार्केट जा रही थी तो मैं इस क्रीम को अप्लाई करके गई। ये जो मेकअप अभी आपको दिख रहा है, अभी तो थोड़ा सा लाइट हो गया है। जब गई थी क्योंकि दो तीन घंटे हो गए मुझे गए हुए, दो तीन घंटे बाद मैं घर आई और ये इंट्रो शूट कर रही हूँ, इसी वजह से आप देख सकते हो थोड़े से जो बाल हैं ना वो भी थोड़े बहुत उड़े उड़े हो रहे हैं। तो मुझे अच्छी लगी क्योंकि मैं आई, मैंने इसका रिज़ल्ट देखा और जब मैंने बहुत ध्यान से देखा कि आप देखो मतलब I think तीन घंटे, तीन साढ़े तीन घंटे हो गए हैं, कुछ आ, मतलब मुझे कोई क्रीजिंग वगैरह इसकी दिखी नहीं, बल्कि आजकल तो धूप भी तेज़ हो गई है, लेकिन मुझे कोई क्रीजिंग नहीं दिखी, आ, कुछ ऑक्सीडेशन भी नहीं इसका दिखा और मुझे मेकअप अच्छा लगा वैसे का वैसे, मतलब ऐसा लग रहा है कोई फाउंडेशन लगा रखा है, कवरेज भी अच्छी है, ओवरऑल मुझे पसंद आई। सो, मैं बस अभी आई थी, आप देख सकते हो थोड़े थोड़े ना बाल भी उड़े हुए हैं, अभी आई और मुझे लगा मैं फटाफट पहले इंट्रो शूट कर लेती हूँ उससे पहले कि मैं चेंज करूँ, मेकअप निकालूँ। तो मैंने कहा पहले इंट्रो ही शूट कर लेते हैं इसका कि ये क्रीम कैसी है और एकदम ताज़ा ताज़ा एक्सपीरियंस बताऊँगी तो और अच्छा लगेगा। मुझे लगा फटाफट से इसका इंट्रो वगैरह निकाल लेती हूँ और उसके बाद जब मैं इसको अप्लाई करके गई थी वो क्लिप्स आपके साथ शेयर करती हूँ और आप अच्छे से चेक कर लेना जब लगा के गई थी तब में और अब में आपको क्या डिफरेंस दिखाई दे रहा है। कुछ खास मुझे नहीं दिखाई दे रहा, ठीक लग रही। मैं अच्छे से सेट भी करके गई थी, ऐसा नहीं मैं क्रीम लगा के चली गई थी, मैं इसे अच्छे से सेट भी करके गई थी। कैसे कैसे किया था वो मैं आपको भी शेयर करती हूँ, तो पहले आप इसकी पूरी डिटेलिंग देख लो।
देन मैं आपको इसका एप्लीकेशन पार्ट दिखाती हूँ और आपको पसंद आ जाए वीडियो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लेना, क्योंकि अगर आप बेल आइकन को प्रेस नहीं करते हो तो मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुँच पाता है और मेरी नेक्स्ट वीडियो कौन सी है कौन सी नहीं आपको पता नहीं चलता है। तो बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लेना और मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लेना। तो ज़्यादा अब आपका टाइम नहीं लूँगी, फटाफट से आप इसकी डिटेलिंग और इसका एप्लीकेशन पार्ट देख लीजिए।
ये है Good Vibes की new Hydra Glow BB cream. 30 gram इसकी क्वांटिटी है एंड 349 रुपीज़ इसका एमआरपी है, बट राइट now आपको इस पर 25% ऑफ मिल जाएगा। पैराबिन फ्री है, सल्फेट फ्री है, मिनरल ऑयल फ्री है, सिलिकॉन फ्री है and no animal testing and also it's vegan. Three shades में ये अवेलेबल है और जो शेड मैंने अपने लिए मंगाया है वो है नंबर टू लाइट नेचुरल, जो कि medium to fair skin tone के लिए परफेक्ट है। और ये इसकी इनर पैकेजिंग आप देख लो, ब्लैक कलर की ट्यूब है जो कि बहुत खूबसूरत लग रही है। एंड ये जो शेड है ना लाइट नेचुरल, ये परफेक्ट गया मेरी स्किन टोन पे। आ, जो इसमें नंबर वन है वार्म आइवरी, अगर आप फेयर स्किन वाले हो तो आप उसे लेना, अगर आप मीडियम स्किन वाले हो, मीडियम टू फेयर में आते हो तो आप ये वाला शेड लेना, और अगर आप मीडियम टू डस्की स्किन के टोन के हो तो आपको नंबर थ्री रिच वॉलनट लेना है। सो गाइज़, अब मैं मार्केट जाने के लिए रेडी हो रही थी और मैंने बहुत ही सिंपल सा और ऐसा मेकअप किया है जिसको मतलब करके आप बाहर दिन के टाइम जा सकते हो, कोई ओवर ड्रामेटिक कुछ नहीं करना है, सिंपल सा मेकअप करके मैं गई थी। मैंने सबसे पहले Good Vibes का कोकोनट वाला जो टोनर है वो यूज़ किया। देन अब मैं आजकल यूज़ कर रही हूँ ये मामा अर्थ का fifty times more vitamin C वाला सीरम, बहुत ही अच्छा है। इसका रिव्यू मैंने हाल फिलहाल में अपने चैनल पे किया है, मतलब बिल्कुल नॉन स्टिकी है। देन उसके बाद ये पॉन्ड्स का सुपर लाइट जेल मॉइस्चराइज़र लगाया मैंने, क्योंकि हाइड्रेशन देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अपनी स्किन को, क्योंकि मौसम चेंज हो गया तो इसलिए मैं ऐसे प्रोडक्ट्स यूज़ कर रही हूँ जो बिल्कुल ही लाइट हैं, जेल बेस्ड हैं, वाटर बेस्ड हैं, ताकि स्किन में ओवर कोई चिपचिप ना हो। सो, मैंने अच्छे से मॉइस्चराइज़र लगाया, क्योंकि दिन का टाइम मैं बाहर जा रही हूँ और धूप आजकल बहुत तेज़ है तो मैं सनस्क्रीन अप्लाई कर रही हूँ। और आजकल मैं ये वाओ का सनस्क्रीन यूज़ कर रही हूँ जिसमें SPF 55 है, मतलब बाहर जा रही हूँ तो 55 यूज़ कर रही हूँ, घर पे हूँ तो 35 यूज़ कर रही हूँ। सो, अच्छे से सनस्क्रीन लगाया, फिर एक मिनट तक का वेट किया। देन उसके बाद थोड़ा सा प्राइमर लगा रही हूँ, क्योंकि गाइज़ अगर आप चाहे फाउंडेशन लगाओ या बीबी सीसी क्रीम कुछ भी लगाओ, उससे पहले प्राइमर ज़रूर लगा लिया करो। प्राइमर मैंने अच्छे से लगा लिया और अब मैं लगा रही हूँ Good Vibes की ये BB Cream. मैंने थोड़ी सी क्रीम ली और इसको ना मैं अपने फेस के हाफ साइड पे पहले लगा कर देखूँगी, क्योंकि मैं भी पहली बार ही आज यूज़ कर रही हूँ। तो मैंने अच्छे से क्रीम लगाई और फिर मैं अपनी फिंगर की हेल्प से इसको ब्लेंड करूँगी।
मैं देखना चाह रही थी इसकी कवरेज कैसी है तो पहले फिंगर की हेल्प से ज़्यादा अच्छे से पता लग जाएगा। और वैसे भी आ, इसकी पैकेजिंग पे ना इन्होंने मेंशन किया है कि आप फिंगर की हेल्प से ब्लेंड करोगे तो आपको अच्छी फिनिश मिलेगी। तो मैंने कहा चलो देखते हैं फिंगर की हेल्प से इसको ब्लेंड करते हैं। बहुत अच्छे से ब्लेंड हो रही थी क्रीम और ये अच्छी कवरेज भी दे रही थी। इसमें विटामिन सी है तो आपको विटामिन सी के भी बेनिफिट्स मिल जाएंगे। SPF 25 है, उतना ज़्यादा तो नहीं है, लेकिन कभी-कभी जैसे सनस्क्रीन हम नहीं लगाते हैं तो आपको थोड़ा सन से भी प्रोटेक्ट कर देगी ये क्रीम। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कवरेज तो इसने दी है, मीडियम कवरेज है इसकी, तो मुझे ठीक लगी कवरेज और फिनिश भी अच्छी आ रही थी। और दूसरी साइड मैं यहाँ पे ब्रश यूज़ कर रही हूँ, ये मार्स कॉस्मेटिक्स का ब्रश है और ब्रश से भी इसकी फिनिश वैसे काफ़ी अच्छी आई। मुझे ना ब्रश से लगाने से ज़्यादा अच्छा लगा वैसे ऑनेस्टली बताऊँ तो। आ, फिंगर की हेल्प से उतना मज़ा नहीं आया। अब थोड़ा थोड़ा सा नेक पे भी लगाऊंगी ताकि फेस और नेक जो है मतलब अनइवन ना लगे। इवन करने के लिए नेक पे, अपने कानों पे अच्छे से मैंने लगा ली। और फिनिश तो अच्छी थी बट ये थोड़ा सा ट्रांसफ़र हो रही थी, मतलब जहाँ मैंने फिंगर टच की वहाँ से ये क्रीम थोड़ा हट गई, तो it means इसको अच्छे से सेट करने की ज़रूरत है। अगर आपकी स्किन थोड़ी ऑयली है तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी इसको ब्लेंड करते टाइम ही आप सेटिंग स्प्रे का यूज़ कर लेना, फिर ये अच्छे से सेट हो जाएगी। तो मैंने क्या करा, इसको माइग्लैम के ये बनाना पाउडर से सेट किया। आजकल मुझे ये पाउडर बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है, डेली मतलब मेरा हाथ इसी पे जाता है, इतने पाउडर्स है बट मुझे ये थोड़ा अच्छा लग रहा है, तो मैंने उससे अच्छे से सेट किया। थोड़ा सा अपनी आईब्रोज़ को डिफ़ाइन किया और ये एन वाई बे के पैलेट में से पहले मैंने बिल्कुल लाइट शेड लिया, पूरी अपनी आईलिड पे लगाया और हल्का सा ये कोरल शेड में ले रही हूँ क्योंकि मुझे ज़्यादा मेकअप नहीं करना, हल्का हल्का सा करना है, तो इसलिए मैंने बहुत ही नेचुरल वाला I look रखा है। और मैं आईलाइनर और काजल का यूज़ नहीं कर रही मैंने ना, क्योंकि एक तो जल्दी बहुत हो रही थी गाइस, मतलब बहुत फटाफट मुझे रेडी होना था, तो आईलाइनर मैंने नहीं लगाया। मैंने ना डार्क कलर का आई शेडो लिया और उसी से थोड़ा सा आप देख सकते हो मैंने स्मोकी स्मोकी लुक दे दिया। और उसके बाद मैंने फटाफट से ये माई ग्लैम का मस्कारा लगाया और थोड़ा सा ब्लश अप्लाई करूँगी, जिसके लिए मैं शुगर का फेस पैलेट यूज़ कर रही हूँ। और इसमें जो शेड है ना ब्लश का, क्योंकि ये मेरा ज़ीरो वन है ये वाले पैलेट का शेड, तो इसका जो ब्लश है वो थोड़ा सा कोरल शेड है, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है दिन के टाइम इसको लगाना। और कॉन्टोरिंग मैंने नहीं की, खाली नोज़ की हल्की सी कॉन्टोरिंग की। और उसके बाद अपने बेस को सेट करने के लिए मैंने ये स्विस ब्यूटी का नया जो सेटिंग स्प्रे है उसका यूज़ किया, थोड़ा सा हाइलाइटर लगाया क्योंकि मैट लिपस्टिक लगानी थी ना, तो पहले लिप को अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर लिया और उसके बाद मैंने ये स्विस ब्यूटी की लिपस्टिक यूज़ की और मेरा मेकअप हो गया done.
I hope Good Vibes अब आगे आगे बहुत ज़्यादा रेंज निकाले अपनी कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स की, मेकअप प्रोडक्ट्स की, क्योंकि मुझे Good Vibes एक बहुत ट्रस्टेबल ब्रांड लगता है। तो अगर आपको भी ये क्रीम ट्राई करनी है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप इसे एक बार ट्राई करके तो देख सकते हो। आपको पसंद आए ना आए, लेकिन ट्राई करना तो बनता है ना, तो आप इसे ट्राई कर लेना। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और अब मुझे बहुत ज़्यादा प्यास लगी है, आते ही मैं इंट्रो करने लगी, मैंने पानी भी नहीं पिया। सो गाइस चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Tata, love you, bye bye.